जय काल भैरव जय घोरा। हम तांत्रिक दैत्य सभी का स्वागत करते हैं इस वीडियो के अंदर। हमने अनेकों बार बताया है कि इस धरती के इस धरती का जो सौंदर्य है वो पुष्पों से है, उसकी खुशबू से है और परियों से है। बहुत सारे लोग अलग अलग प्रकार की साधनाओं के बारे में हमें बता रहे हैं, परंतु ये नहीं जानते हैं कि pari lok क्या है। जैसे कि हमने पहले कई वीडियो में बताया है कि pari lok क्या है। जैसे कि दैत्यराज की सत्ता लागू होने के बाद कई परियों को बंदी बनाया गया है, उनका ट्रांसफर लोगों को दिया गया है, क्योंकि दैत्य सरकार की सत्ता इतनी बड़ी है कि हम अगर चाहें तो परियों को भी बंदी बना लेते हैं। परंतु परियां तितली का एक स्वरूप हैं और ये शक्तिमान भी हैं, इनमें शक्तियां भी हैं और ये रूप की भी धनी हैं। किसी परी के बारे में इतना जान लो कि हमने जब भी बताया है कि परियां इतनी सुंदर हैं, इनका रूप, इनका सौंदर्य और इनके शरीर से एक ऐसी सुगंध आती है जिसके विषय में यदि मैं बताऊं तो शायद ही लोग इस बात का विश्लेषण कर सकेंगे। परंतु परियों का व्याख्यान दुनिया के हर धर्म ग्रंथ के अंदर मिलता है और रूपवान होती हैं। और यदि कोई व्यक्ति किसी परी की साधना करना चाहता है तो इसके कई मार्ग हैं, साधना भी कर सकते हैं, परंतु एक मार्ग ऐसा है यदि उस पर चला जाए तो एक रात्रि में परी आ जाती है सामने। वो कैसे संभव होता है? उसके लिए स्थान की एक शर्त है कि तुम्हें फला स्थान को ही चुनना पड़ेगा। जैसे कि ऐसा क्षेत्र मैंने हमेशा बताया है कि परियों को बुलाने के लिए कोई ऐसा स्थान चुने जहां बहुत सारे फूल लगे हों, बगीचा हो, नदी की धारा बहती हो, सुंदर शीतल जल की सुगंध आती हो, वो ठंडी शीतल जल की खुशबू, वो महक और वो मन को मोहित कर देने वाला वातावरण। ऐसा वातावरण अगर तुम्हें मिल जाता है तो तुम अवश्य ही किसी परी को मोहित कर सकते हो, परी को बुला सकते हो। याद रखें, परियां रूप बदल कर भी आती हैं। मेरे एक शिष्य ने पूछा, गुरुवर क्या परियां रूप बदल सकती हैं? परियों के पास तो इतनी शक्ति होती है कि किसी भी इंसान को धनवान बना सकती हैं। और भारत के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो परियों के कारण धनवान बने हैं, जिनके पास आज के समय में सब कुछ है, पैसा है, दौलत है, कोई उन्हें समस्या नहीं, उनके बच्चे अमेरिका में पढ़ रहे हैं। मैं खुद जानता हूं, ऐसे लोगों को मिला हूं, क्योंकि <clears throat> एक लंबे समय काल में उन्होंने साधनाएं की, परंतु उनकी साधना सफल ना हुई। कई मार्ग उन्होंने जो है आजमाए, परंतु परियों को बुलाने के लिए एक मार्ग ऐसा है, यदि कोई व्यक्ति उस पर चलता है तो सौ प्रतिशत गारंटी है कि परी आ जाती है।
लेकिन कई बार परियों के चक्कर में पिशाच प्रेत तक आ जाते हैं और उस समय साधक को अपनी जान गंवानी पड़ जाती है या फिर उसके शरीर का जीवन का नाश हो जाता है। क्योंकि परियां बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे मधुमक्खी के छत्ते से शहद निकालना। यदि कोई निकालना जानता है तो शहद निकाल सकता है, यदि कोई नहीं निकालना जानता तो फिर जानते हो उसका क्या हाल होगा। क्योंकि ऐसे रस को प्राप्त करने के लिए साधक को बहुत ही ऊर्जावान बनना पड़ता है। यदि कोई व्यक्ति किसी परी के साथ संबंध बनाना चाहता है, उसके साथ विवाह रचाना चाहता है, उसे अपने बंधन में बांधना चाहता है, उस स्थिति में वह व्यक्ति क्या कर सकता है? उस स्थिति में वह व्यक्ति pari lok की एक पुस्तक के बारे में मैंने बताया था कि pari lok का ग्रंथ, यदि कोई परी किसी को pari lok का ग्रंथ दे देती है तभी व्यक्ति अलौकिक शक्तियों का मालिक बन जाता है। ऐसी ऐसी सिद्धियां उसके पास आ जाती हैं कि इस पूरी दुनिया को जो है वो काबू में कर सकता है। यानी कि अगर वो चाहे तो बारिश करा सकता है, बहुत सारी चीजें वो करा सकता है। परंतु कहते हैं काली परी वह जो पुस्तक है, pari lok का जो ग्रंथ है, जादुई ग्रंथ जिसे कहते हैं, pari lok की जादुई किताब, वह बहुत ही मुश्किल से किसी को प्राप्त होती है। जैसा कि हम तुम्हें आयामों के बारे में बताते हैं, हर चीज़ के बारे में हमने तुम्हें बताया है, दैत्यराज की कृपा से वह ग्रंथ भी हमारे पास है, परंतु यदि उसे एक खास रात्रि में ही हम पढ़ सकते हैं, छू सकते हैं। वो ग्रंथ की खासियत ये है कि एक अनपढ़ व्यक्ति भी उस ग्रंथ को पढ़ सकता है, क्योंकि जब उसे छूते हैं तो उसमें से चमक निकलती है और अपने आप ही उस ग्रंथ में जो भाषा वो व्यक्ति समझता है तो अपने आप ही वो किताब अपने अक्षरों को पढ़ने लगती है। व्यक्ति जो सोचता है उसके उत्तर मिलने लगते हैं, परंतु उसे किसी खंडरा में, पहाड़ की किसी गुफा में ही रखा जा सकता है। इसलिए हमारा जो एक बहुत ही गुप्त स्थान है वहां पर हमने उस ग्रंथ को रखा है। शायद इस दुनिया से जब हम चले जाएंगे तो हमारे शिष्य उस ग्रंथ के लिए शायद आपस में लड़ेंगे और इनके बीच में मारकाट होगी। ये मैं जानता हूं कि हो सकता है इनके बीच में आपस में गोलियां चलें, मारण प्रयोग हो एक दूसरे के ऊपर। और ये मुझे सौ प्रतिशत पता है कि जब तक हम इस धरती पे बैठे हैं अपनी मर्जी से बैठे हैं, लेकिन जिस दिन हम चले गए उस ग्रंथ के लिए एक बहुत बड़ी जंग इनके बीच में होनी है, क्योंकि हमारा बहुत बड़ा संप्रदाय है और मेरे बहुत बड़े बड़े शिष्य, कोई कामाख्या में है, कोई कहीं है, कोई कहीं है, भारत तो भारत, भारत से बाहर भी मेरे बड़े बड़े शिष्य बैठे हैं और वह लोग जानते हैं कि गुरु की गद्दी पे बैठना है। मैं जानता हूं मेरे बहुत सारे शिष्यों को ये बात बुरी भी लगेगी, परंतु मैं जानता हूं क्योंकि दैत्यराज हमें तो हर चीज का स्मरण कराते हैं कि तुम्हारे मन में क्या चल रहा है। परंतु शक्ति का लोभन कोई गलत बात तो नहीं। यदि कोई व्यक्ति शक्ति को प्राप्त करना चाहता है तो उसमें कैसा पाप। याद रखें, बहुत सारे मेरे शिष्य हैं जिन्होंने अपने जीवन काल में परियों को देखा है, अनुभव किया है, स्पर्श किया है और आज के समय में आनंदमय है। और जिन्होंने एक बार किसी परी का स्पर्श कर लिया हो, आखिर वो व्यक्ति क्यों ना चाहेगा उसे परी का जो ग्रंथ है वो उसे प्राप्त हो जाए।
परंतु हमने ऐसी बेड़ियां उस ग्रंथ के लिए लगाई हैं जो उच्च कोटि का हमारा साधक होगा वही उस क्षेत्र को भेद पाएगा और वहां तक जा पाएगा। यदि कोई चाहे तो हमने उसे कहाँ पर रखा, हिमाचल के क्षेत्र में एक गांव है, बहुत गुप्त है, नाम मैं नहीं बताऊंगा, और वहां पर बहुत कारनामे, ऐसी घटनाएं भी हुई हैं जो अलौकिक घटनाएं हैं और न्यूज में भी बहुत आई है। वहीं एक क्षेत्र में हमने उस ग्रंथ को छुपा कर रखा है और वो जागृत ग्रंथ है। यदि कोई व्यक्ति उस क्षेत्र से गुजरता है तो उसे एक सुगंध आने लगती है और उसके शरीर के रुएं खड़े हो जाते हैं, वो अनुभव करता है। यदि कोई बीमार व्यक्ति भी उस खंडरा के, उस गुफा के बाहर से गुजर जाता है तो बीमारी ठीक हो जाती है। यानी कि कोई व्यक्ति को बुखार है तो बुखार ठीक हो जाएगा, उसे जो भी रोग है वो रोग खत्म हो जाता है। क्योंकि ये मैं किस आधार पर कह रहा हूँ, मैं जब उस गांव में जाता हूँ तो उन लोगों को नहीं पता है कि गुरुजी ने यहाँ क्या रखा है। उन्हें लगता है गुरुजी सिर्फ यहाँ तपस्या करते हैं, भूखे प्यासे रहते हैं और हमारी बहुत सेवा वो लोग करते हैं। हिमाचल के लोग बहुत अच्छे होते हैं, परंतु वो लोग ये जानते हैं कि गुरुजी ने कुछ यहाँ ऐसा किया है। उनका कहना यह, गुरुवर मैं मुझे ये रोग था, एक बोला मुझे कैंसर था, मैं इस क्षेत्र से गुजरा, धीरे धीरे मेरा रोग बिल्कुल ठीक हो गया है। डॉक्टर आश्चर्य में है कि ऐसा होता नहीं है, परंतु ऐसा हो गया है। बहुत सारी बीमारियां लोगों की ठीक हुई हैं केवल उस जादुई पुस्तक के कारण। और वो रखी है, उसका प्रभाव इतना है कि उसके क्षेत्र सीमा है कि वहां से अगर कोई व्यक्ति गुजर जाता है तो वह ठीक हो जाता है। अब ऐसा नहीं है कि हम उस ग्रंथ को ले आएं और दुनिया में रख दें और सभी बीमारों को ठीक कर दें। अगर हम सबको ठीक कर देंगे तो लोग मरेंगे कैसे? मरेंगे नहीं तो नए लोग कहाँ से आएंगे, और नए लोग नहीं आएंगे तो दुनिया आगे कैसे बढ़ेगी? फिर धरती पे इतना बोझ हो जाएगा, फिर भगवान कोई परले लाएंगे, कोरोना सोरोना अलग अलग प्रकार की बीमारियां भेजेंगे, दुनिया लट पलट करेंगे, तो फिर होगा क्या? यही होगा। तो जो हम समझाते हैं उसे समझो। हमारे कहने का जो मतलब है, हमारी जो बातें हैं उनके उसका विश्लेषण करो, क्योंकि बहुत सारे लोग तुम्हें बताएंगे साधना ऐसे करनी है और वैसे करनी है, इसके इतने मंत्र हैं। ऐसे मूर्ख लोग तुम्हें आज के समय में मिल जाएंगे जिन्हें परियों के बारे में बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है, परंतु वह कहते हैं कि किसी भी परी को बुलाया जा सकता है। यहाँ तक कि उन्हें परी की किस्मों के बारे में भी नहीं पता है। pari lok के बारे में तो पूछो क्या, pari lok के बारे में यदि तुम उनसे पूछोगे तो वह इस बात के बारे में विचार करने लगेंगे और वह मूर्ख तुम्हें ऐसा तर्क देंगे और कहेंगे कि स्वर्ग से जुड़ी है ये सत्ता, परंतु pari lok एक दूसरा ही आयाम है और जिसके बारे में हमने एक वीडियो में व्याख्यान भी किया है। तुम चाहो तो ढूंढ सकते हो और देख सकते हो। हम जो भी बात करते हैं स्पष्ट ही करते हैं। हमने जीवन काल में अपने जितनी भी बातें बताई हैं बहुत ही बहुमूल्य बातें बताई हैं।
कहने का अर्थ केवल इतना है कि जो लोग परी के आकर्षण में है और परियों से प्रेम करते हैं और एक ऐसे सौंदर्य को प्राप्त करना चाहते हैं जो उन्होंने केवल अपने स्वप्न में देखा है, तो इस जीवन में रहते रहते, जीवित रहते रहते तुम ऐसा कर सकते हो, ऐसा संभव है। परंतु अगर जैसे गांव के क्षेत्रों में यदि तुम जाओ तो जिसके पास गाय भैंसें होती हैं, तो किसी को यदि एक बड़ा गिलास बकरी के दूध का पिला दिया जाए तो उसको जो है उसका पेट खराब हो जाता है। तो अगर तुम अच्छी चीज़ को ग्रहण करना चाहते हो तो तुम्हें अपने अंदर इतनी मजबूती भी लानी पड़ेगी, अंदर से इतना मजबूत भी होना पड़ेगा कि तुम उसके प्रकाश को झेल पाओ, क्योंकि परियों के अंदर का जो तेज है उसे हर एक मनुष्य जो है बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये जो तस्वीरें तुम्हारे सामने चल रही हैं, इनमें से कोई एक ऐसी तस्वीर नहीं है जो उसकी सुंदरता को प्रदर्शित कर सके, क्योंकि इस धरती पे इंसान की जो कल्पनाएं हैं वो भी एक आगे जाकर, एक सीमा पर जाकर ठहर जाती हैं। परियों की सुंदरता के बारे में मैंने बहुत ही व्याख्यान किया है, उनके शरीर की बनावट के ऊपर, उनके शरीर के ऊपर, उनके सौंदर्य के ऊपर, उनकी आवाज़ के ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा व्याख्यान लोगों के सामने किया है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि गुरुवर क्या किसी परी का ट्रांसफर भी मिल सकता है? देखो, असंभव तो इस दुनिया में कुछ भी नहीं। अगर आज से हजार साल पहले तुम चले जाओ, मान लो हमने एक टाइम मशीन बना दी, जो वैज्ञानिक कहते हैं, अगर हमने टाइम मशीन बना दी और उसमें बैठकर हम हजार साल पहले चले जाएं और तुम वहां किसी आदमी से पूछो, किसी राजन से पूछो जिसकी हजार साल पहले सत्ता रही हो कि क्या, और तुम उसे कहो कि आने वाले समय में ऐसा समय आएगा जिस समय लोग हजारों किलोमीटर दूर एक दूसरे से बात कर सकेंगे, ऐसे यंत्र, ऐसे फोन आएंगे, वीडियो कॉल जैसी सुविधाएं आएंगी। और जब तुम ये बात कहोगे कि एक छोटे से यंत्र के अंदर से ध्वनियां निकलेंगी और पूरी दुनिया का ज्ञान उसके अंदर होगा, जैसे कि गूगल, तो तुम यदि बात उसे ये बताओगे तो तुम्हें पागल समझकर कारागार में डलवा देगा। हो सकता है तुम्हारा सर भी तुम्हारे तन से जुदा करवा दे, क्योंकि उस समय के काल के लोगों को ये अनुमान ही नहीं है, ये गुमान ही नहीं है कि ऐसा होना संभव है। परंतु अब जब तुम भविष्य काल में आकर अपने वर्तमान में ठहर गए हो, हमारी बात को जरा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि हम बहुत ज्ञानी व्यक्ति हैं, हमारी बात को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अब जब तुम अपने भविष्य काल में आकर अपने वर्तमान में ठहर गए हो, क्योंकि अब ये तुम्हारा वर्तमान है, जब टाइम मशीन में तुम गए तो वो क्या था? वो भूतकाल था, परंतु उससे उसका यह भविष्य काल है, परंतु अब यह तुम्हारा वर्तमान काल है। यदि तुम मुझे सुन रहे हो तो अब तुम देखो तो ये सब संभव है, फोन से ऐसा सब कुछ संभव है और तुम्हें इसमें कोई अटपटी बात नहीं लगती। लेकिन जब मैं तुम्हें कहता हूं कि परियां हैं, pari lok है, परियों के शरीर की सुगंध है और परियों को बुलाना संभव है और परियों का ट्रांसफर भी देना संभव है। मैंने अपने कितने ही शिष्यों को परियों का ट्रांसफर दिया है, उन्होंने अपना जीवन बदला है और एक समय पे आकर उन्होंने मुझे परियां वापस लौटा दी, क्योंकि परियों का तेज वह ज्यादा ना सह सके। उनकी सुंदरता से इतने मुक्त हो गए कि पागल होते होते बचे। याद रखो, ज्यादा मीठा खाने से भी शुगर हो जाती है, इसलिए हर चीज का नियमित पान करना चाहिए।
यदि कोई व्यक्ति चाहता है किन लोगों को परियों का ट्रांसफर लेना चाहिए, एक मैं बहुत प्यारी बात बता देता हूं। एक ऐसा व्यक्ति जिसे कोढ़ पड़ा हो, कोढ़ी व्यक्ति यदि किसी परी की साधना करता है और सच में अगर उसे नियम पता, पहली बात तो इस पूरे यूट्यूब और गूगल के ऊपर, इस पूरे गूगल और यूट्यूब के ऊपर यदि तुम जाओ और खोज करो तो बहुत सारे लोग तुम्हें परियों की साधना देंगे और उसका मार्ग बताएंगे, <clears throat> परंतु उन लोगों ने अपने जीवन काल में खुद कभी किसी परी की साधना न की होगी। ऐसे लोग केवल लोगों को भ्रमित करते हैं। परंतु मैंने बहुत सारे आयामों के बारे में लोगों को बताया है और बताया है इस दुनिया से पार की दुनिया में मैं तुम्हें ले चलूंगा, आओ मेरा हाथ थाम लो। क्या तुम नहीं जानते कि इंसान जब पैदा होता है तो ये भी एक चमत्कार होता है। जब वह बड़ा होता है उसके बाद उसे अकल आती है, वह दुनिया को देखता है और फिर इसमें बस जाता है। परंतु वह यह नहीं सोचता कि मैं कैसे इस दुनिया में आया और मृत्यु के बाद मैं कहाँ चला जाऊंगा। मोटा मोटा लोग जानते हैं, अलग अलग धर्म ग्रंथों में अलग अलग बातें बताई हैं, परंतु कोई भी व्यक्ति सीमाओं के पार जाकर नहीं सोचता। ऐसे लोग मूर्ख की भांति बैठे रहते हैं और किसी भी मूर्ख की बातें सुनकर उसकी बातों में आ जाते हैं। परंतु याद रखा जाए, जो लोग भी परियों का ट्रांसफर लेना चाहते हैं, अगर हमें लगा कि कोई व्यक्ति इस लायक है कि जिसे परी का ट्रांसफर दे देना चाहिए, हम उसी ही व्यक्ति को परी का ट्रांसफर देते हैं। यदि कोई व्यक्ति सच में कोई साधक है और अपने जीवन से तृप्त है और सीमाओं के पार जाना चाहता है और ऐसी चीज़ों का रोमांच उठा देना चाहता है, ऐसे व्यक्ति का हम स्वागत करते हैं और ऐसे व्यक्ति की हम कदर करते हैं, इज्जत करते हैं, क्योंकि ऐसे व्यक्ति बहुत ही प्रतिभावान होते हैं, क्योंकि वह व्यक्ति सीमाओं से पार जाकर सोचते हैं और उनके जीवन काल में ऐसे ऐसे बहुत सारे पल आते हैं जिसके अंदर वह सोचते हैं कि शायद हम जीवन में कोई ऐसी शक्ति का अनुभव करें, किसी ऐसी शक्ति को अपनी आंखों से देखें, तो क्यों ना मैं तुम्हारा हाथ पकड़ लूं और तुम्हें ऐसी दुनिया में ले चलूं जिसका तुमने कभी गुमान न किया होगा। मेरी बातों को ध्यान से सुनो, मैं तुम्हें क्या कहता हूं। मेरी कोई भी बात तर्कहीन नहीं है, हर एक बात का मैं तर्क देता हूं और उसके बाद तुम चाहो तो उसका विश्लेषण कर सकते हो। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि pari lok का व्याख्यान हिंदू धर्म के अंदर नहीं है। यदि मैं सत्य बताऊं तो हमारे धर्मों के अंदर भी इतना व्याख्यान परियों का नहीं है, लेकिन दुनिया के बहुत सारे धर्म ग्रंथ ऐसे हैं जिसके अंदर परियों का व्याख्यान है। जैसे कि खासकर बहुत बड़े कुछ धर्म हैं जैसे ईसाइयत, उसके अंदर भी परियों का एक बहुत बड़ा व्याख्यान है। यहाँ तक कि मुस्लिमों के अंदर भी परियों का एक बहुत बड़ा व्याख्यान है जिसमें फरिश्ता उसे कहा जाता है। फरिश्तों के अंदर भी जैसे लोगों को बताया जाता है कि परियां हैं, फरिश्ते हैं। अलग अलग धर्म ग्रंथों और सभ्यताओं के अंदर परियों का व्याख्यान है। यदि तुम चाहो तो किसी परी को देख सकते हो अपने इस जीवन काल में, तुम उस परी को स्पर्श भी कर सकते हो और यदि तुम चाहो तो उसके साथ किसी भी प्रकार के संबंध बना सकते हो। यह सब संभव है क्योंकि परियां तो अमर हैं। याद रखें, मनुष्य को मृत्यु आनी है। तुम्हारे पास सिर्फ चुनिंदा समय है कि तुम इस समय काल तक जियोगे, उसके बाद तुम्हें मृत्यु आ जाएगी। याद रखो, बचपन और जवानी और उसके बाद बुढ़ापा और तुम्हारा अंत। बहुत सारे लोग तो केवल जवानी में कदम रखते हैं और उसके बाद मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। ऐसे लोग इस जीवन को विश्लेषण नहीं कर पाते। यह दुनिया तुम्हारे लिए एक रंगमंच है और इसका तुम्हें विश्लेषण करना है और यहाँ पर इस रंगमंच में जो खेलना है वो भी तुम्हें ही खेलना है। यदि तुम चाहो तो आ सकते हो मेरी इस दुनिया में। मेरी दुनिया रोमांच से भरी हुई है और मैं दूसरे आयामों की बातें करता हूँ और दूसरे आयामों को मैंने अपने इस जीवन काल में अपनी नंगी आंखों से देखा है। बरहना मैं एक शैतान का पुजारी हूँ, लेकिन मैं शक्तियों को मानता हूँ क्योंकि मैंने उन्हें देखा है। उसके बाद जाकर मैं तुम सबको यह बता रहा हूँ। यदि कोई व्यक्ति चाहे तो किसी परी को देख सकता है, जैसे कि एक मनुष्य दूसरे मनुष्य को देखता है। यदि कोई भी व्यक्ति चाहता हो धनवान बनना और सर्वशक्तिमान बनना, उसके लिए उसे काली परी की सिद्धि प्राप्त कर लेनी चाहिए। यदि मैं धार्मिक विद्या से बात करूं तो उस अर्थ में मैं तुम्हें समझाऊंगा कि हाँ, साधना एक मार्ग है, परंतु परियों को बुलाने के लिए एक अलग ही मार्ग है, जो विद्या केवल दैत्य संप्रदाय के पास है। अन्यथा इसकी विद्या तो बहुत अलग अलग धर्म ग्रंथों में बताई गई है, परंतु पूर्ण जानकारी कहीं भी नहीं मिलती है। किसी भी परी को बुलाने के लिए किस आयाम में बैठना पड़ता है, किस प्रकार से परी को बुलाने के लिए आह्वान करना पड़ता है, उसका क्या मार्ग है, यह मार्ग लोगों के पास नहीं है। बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं और कहते हैं हम लंबे समय से साधनाएं कर रहे हैं, परंतु आज तक हमने शक्ति तो शक्ति, हमने आज तक कोई अनुभव भी नहीं किया। ऐसे नास्तिक लोग भी इस धरती पर मौजूद हैं जो आकर हमें कहते हैं गुरुवर आप क्या बात करते हो किसी परी की और शक्ति की, हमने तो अपनी आंखों से कभी कोई आत्मा भी नहीं देखी। ऐसे लोगों के लिए आपके पास क्या उत्तर होगा? हमारे पास ऐसे लोगों के लिए उत्तर यह होता है, उन लोगों को हम अपने पास बुलाते हैं और उसके बाद उन्हें कुछ प्रयोग करवा देते हैं। उसके बाद वह देखते हैं कि दूसरे आयाम खुल चुके हैं और उसके बाद फिर वो भटकना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि उसके बाद शक्तियां उन्हें अपना रूप दिखाती हैं। फिर वह लोग मारे मारे फिरते हैं और अपना इलाज कराते हैं और कहते हैं ये कैसी बला हमारे ऊपर चिपट गई है, कोई बाबा हमें बचा ले, कोई tantrik baba हमें बचा ले, परंतु उन्हें फिर कोई नहीं बचा सकता। याद रखें, गुरु के आगे अपना शीश झुका दें और गुरु को अपना भगवान मान लें। यदि तुम दैत्य संप्रदाय के आगे अपना शीश झुका देते हो और हमारे साधक बन जाते हो, उसके बाद हमारा ये वादा है कि यदि तुम इस लायक हो कि तुम्हें परी का ट्रांसफर दिया जाए या परी की विद्या दी जाए तो हम अवश्य देंगे। यदि तुम सीखना चाहते हो तो अवश्य हम सिखाएंगे। आदेश शंभुनाथ। और एक बात और कह देना चाहते हैं, बहुत समय हो गया, वीडियो बहुत कम आ रही है, हम पे समय नहीं है, हम अलग अलग प्रकार के आयामों में खो रखे हैं, उसमें इतना समय लगता है कि लोगों को इस दुनिया में हम समय नहीं दे पाते हैं। हम अलग अलग शक्तियों के साथ इतने व्यस्त रहते हैं।
इतने व्यस्त रहते हैं कि इन लोगों को, मनुष्यों को हम समय नहीं दे पाते, क्योंकि हम एक जागृत आत्मा हैं। चलिए ठीक है, यदि तुम लोग चाहते हो तो हम सबको समय देंगे, और जो लोग सीख रहे हैं निरंतर रूप से हम उन्हें सिखा रहे हैं, अपने शिखर तक पहुंच जाओ और जो चीज़ तुम प्राप्त करना चाहते हो उसे प्राप्त कर लो। एक आखिरी बात हम जरूर कहना चाहेंगे, जो भी लोग हमसे जुड़े हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्द से जल्द एक लाख सब्सक्राइबर इस चैनल के ऊपर कर दें। मैं इस पूरी दुनिया को परी किसी भी प्रकार से कैमरे में रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा और मैं कम से कम दस बीस हजार लोगों को इकट्ठा कर कर परी को प्रकट कर कर दिखाऊंगा। ये मेरा वादा है, वचन है। एक लाख।